Hello friends, welcome to number one study. इस वीडियो में हम देखेंगे class nine English beehive book का chapter number five the snake and the mirror, इस चैप्टर के सभी क्वेश्चन आंसर्स। सो स्टार्ट करते हैं। थिंकिंग अबाउट the text का फर्स्ट क्वेश्चन है, discuss in pairs and answer each question below in a short paragraph. अब थर्टी टू फोर्टी वर्ड्स में इन क्वेश्चंस के आंसर हमें लिखने हैं, ठीक है। सो फर्स्ट क्वेश्चन में बोला है the sound was a familiar one, what sound did the doctor hear. अब ये जो सेंटेंस है the sound was a familiar one, तो यहाँ पे हमें बोला गया है कि ये जो साउंड है जो डॉक्टर सुनते हैं ये किस टाइप का साउंड होता है। What did he think it was, और फिर साउंड सुनने के बाद वो क्या सोचते हैं कि किस चीज़ का ये साउंड होगा, इसका आंसर लिखना है। और how many times did he hear it, और ये जो साउंड था वो कितनी बार डॉक्टर जो है वो अपने रूम के अंदर सुनते हैं। Find the places in the text, text में जितने भी प्लेसेस आए वो लिखना है आपको। When and why did the sound stop, और फिर क्या होता है जो साउंड आ रहा होता है ना वो बंद हो जाता है आना, तो आपको वो भी बताना है कि व्हेन मतलब कब और क्यों वो जो साउंड था वो बंद हो जाता है। सो, इसका आंसर होगा, फर्स्ट क्वेश्चन है what sound did the doctor hear, so इसका आंसर होगा the doctor heard some noise from above. कहाँ से सुन रहे थे तो अबव ऊपर से आ रहा था। When he open the door, जब वो डोर ओपन करते हैं। What did he think it was, वो क्या सोचते किसका साउंड होगा। He thought that the sound was of rats, उन्हें लगता है कि ये साउंड किसका होगा, रैट्स का, क्योंकि चैप्टर में हमने पढ़ा है उनके कमरे में बहुत ही ज़्यादा रैट्स होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था how many times did he hear it, तो कितने टाइम्स सुनते हैं, फोर टाइम्स। तो इसका आंसर लिखेंगे he heard it four times including the sound he heard when he open the door. अब यहाँ पे हमें बोला गया था ना find the places in the text, तो ये तो हम लिख लेंगे, थ्री जो प्लेसेस है वो लिख देंगे यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे हमें ये भी लिखना है कि फोर टाइम्स जो है ना वो सुनते हैं, मतलब इंक्लूड हमें वो भी करना है जब वो डोर ओपन करते हैं उस टाइम भी आवाज़ आती है, तो उसे काउंट करने के बाद फोर टाइम्स हो जाता है। सो यहाँ पे वो सेंटेंस लिख देते हैं। Again I heard that sound from above, ऐसी लाइन थी इस चैप्टर में, और थी again came that noise from above, और एक था suddenly there came a dull thud as if a rubber tube had fallen to the ground. और फिर लास्ट क्वेश्चन बोला गया था जो साउंड है वो कब और क्यों बंद हो जाता है, सो इसका आंसर होगा the sound stop when the snake appeared in front of the doctor, क्योंकि Snake जो है वो डॉक्टर के सामने आके खड़ा हो गया, सो अब Snake का जो साउंड था वो बंद हो चुका था। ठीक हो गया। Next question, question number two देखते हैं। What two important and earth shaking decision did the doctor take while he was looking into the mirror. अब यहाँ पे हमें बताना है कि जब डॉक्टर मिरर में देख रहे थे तो उस टाइम उन्होंने कौन से इम्पोर्टेंट और अर्थ शेकिंग मतलब बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट डिसीजन उन्होंने लिए थे।
सो चैप्टर में हमने पढ़ा कि उन्होंने क्या डिसीजन लिया था कि वो डेली शेव करेंगे और एक थिन मुस्टाच जो है वो ग्रो करेंगे। और उनका अर्थ शेकिंग जो डिसीजन था वो ये था कि उन, आ, उनको लगता था कि उनकी जो स्माइल है वो बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव है, तो उन्होंने ये भी डिसाइड किया था कि वो हमेशा अपने फेस पर स्माइल रखेंगे। सो, आंसर कैसे लिखेंगे इसका? The two important and earth shaking decision that the doctor took while he was looking into the mirror are the following. ये तो क्वेश्चन में से हो गया, अब इसका आंसर यहाँ से। He would shave daily and grow a thin moustache to look more handsome. उन्होंने क्या डिसाइड किया था कि वो डेली शेव करेंगे और एक थीन पतली सी मुस्टाच ग्रो करेंगे जिससे वो क्या दिखेंगे, हैंडसम दिखने लगेंगे। He would always keep that attractive smile on his face. और उन्होंने अर्थ शेकिंग डिसीजन कौन सा लिया था कि वो हमेशा अपने फेस पर अट्रैक्टिव स्माइल रखेंगे। ठीक हो गया, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number three, I look into the mirror and smile, says the doctor. A little later he says, I forgot my danger and smiled feebly at myself. अब देखो फर्स्ट सेंटेंस में क्या है, I look into the mirror, मैं मिरर में देख रहा था, एंड स्माइल, और फिर स्माइल कर रहा था, ऐसा डॉक्टर ने बोला। फिर वो क्या बोलते हैं, I forgot my danger and smile feebly at myself, मैं अपना डेंजर भूल गया और आ, खुद पर है ना फिबली मतलब वीकली हंसने लगा। तो अब हमें क्वेश्चन क्या है, what is the doctor's opinion about himself when, तो दो बार जो है वो स्माइल करते हैं, बराबर है। सो अब हमें उनका ओपिनियन बताना है खुद पर, जब कब ही फर्स्ट स्माइल, जब वो पहली बार स्माइल करते मिरर में देखकर, एंड he smiles again, जब वो फिर से स्माइल करते हैं, in what ways do his thought change in between and why. हमें ये भी बताना है कि किस तरीके से उनके जो थॉट है ना वो चेंज हो जाते हैं और क्यों चेंज हो जाते हैं। ठीक है, सो इसका आंसर होगा when the doctor smiled first, जब वो फर्स्ट uh, पहली बार स्माइल करते हैं, he was thinking that his smile was very attractive. उनको क्या लगता है कि मेरी जो स्माइल है वो बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव है। When he smiled again, लेकिन जब वो फिर से स्माइल करते हैं, he was thinking that he was a poor and stupid doctor, क्योंकि उनके पास होता है Snake, है ना, तो उनको लगता है कि अगर इस Snake ने मुझे काटा, बाइट किया, तो फिर इसके इलाज के लिए मेरे पास क्या होनी चाहिए, मेडिसिन होनी चाहिए। और जब वो सोचते हैं तो उन्हें पता चलता है कि मेरे पास तो कोई मेडिसिन है नहीं। तो उस टाइम वो खुद पर जब हंसते हैं तो क्यों हंसते हैं, उनको लगता है कि मैं कितना पुअर और स्टूपिड डॉक्टर हूँ। और उनके जो थॉट्स है वो किस तरीके से चेंज होते हैं, देखो, his thoughts change from being a handsome doctor to being a stupid doctor. मतलब पहले तो उनको लगता है कि मैं तो कितना हैंडसम डॉक्टर हूँ, है ना, और फिर उन्हें लगता है कि मैं कितना स्टूपिड डॉक्टर हूँ। Between the two situation his thought change because his life was now in danger. पहले तो डेंजर मतलब जब वो फर्स्ट टाइम मिरर में देखते हैं और खुद की स्माइल देखते हैं, उनको लगता है कि बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव स्माइल है ना, तो उस टाइम किसी भी डेंजर में वो नहीं रहते। लेकिन सेकेंड टाइम जब वो हंसते तो उस टाइम ना वो डेंजर में रहते हैं, बराबर है। और उस टाइम जब वो सोचते कि अगर इस सांप ने मेरे को काटा तो फिर इसके लिए क्या होनी चाहिए, मेरे पास मेडिसिन होनी चाहिए, जो कि नहीं है, मतलब मैं एक डॉक्टर हूँ और मेरे पास मेडिसिन नहीं है।
तो उस टाइम उनको क्या लगता है कि मैं स्टूपिड डॉक्टर हूँ। ठीक हो गया। चलो अब यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन है, the story about a frightening incident, है ना। फ्राइटनिंग इंसिडेंट है क्योंकि इतना बड़ा Snake जो है उनके बॉडी पर चिपका हुआ था, बराबर है। Is narrated in a humorous way, लेकिन किस तरीके से बताई गई है हमें, ह्यूमरस वे। मतलब जब हम स्टोरी रीड कर रहे थे ना, फ्राइटनिंग तो थी बट हमें हंसी आ रही थी कुछ सेंटेंसेस में। What makes it humorous, तो हमें वही बताना है कि ऐसी कौन सी चीज़ है जो इस स्टोरी को ह्यूमरस बनाती है। Think of the contrast it it present between dreams and reality. Dreams और रियलिटी में जो भी कंट्रास्ट प्रेजेंट है उन्हें उनके बारे में सोचना है। Some of them are listed below, कुछ तो यहाँ पर गिवन है, जैसे कि देखो फर्स्ट क्या है, the kind of person the doctor is, मतलब जो डॉक्टर है वो किस काइंड मतलब किस टाइप के पर्सन है, मनी और पोजीशन के बारे में। और सेकेंड है the kind the kind of person he wants to be, और वो कैसा बनना चाहते हैं। अपीयरेंस और एम्बिशन के बारे में बताना है। सो फर्स्ट का आंसर लिखेंगे हम मनी और पोजीशन के बारे में। सो, ये होगा the doctor is a person whose earning were meagre. अब देखो डॉक्टर कैसे पर्सन है जिनकी अर्निंग मीगर मतलब बहुत ज़्यादा कम है, है ना, तो मनी तो बहुत कम है उनके पास। His house was a small rented room, कैसे घर में रहते हैं वो, स्मॉल रेंटेड रूम में रहते। He only had sixty rupees, some shirts, dhotis and black coat, मतलब ये सब कुछ चीज़ें उनके पास है। देखो अब क्वेश्चन में हमें क्या बोला गया था कि स्टोरी जो है वो फ्राइटनिंग है बट हमें जो है हंसी आती है, है ना। तो यहाँ पे अगर हम सोचें कि जो डॉक्टर है वो किस टाइप के पर्सन है, मनी और पोजीशन के बारे में अगर हमें बोला जाता है कि ये जो स्टोरी है डॉक्टर के बारे में, तो सो आ, अगर हम सुनते हैं तभी हमें आ, ऐसा लगने लगता है कि डॉक्टर है तो पैसे वाले होंगे, है ना। बट जो डॉक्टर है वो कैसे होते हैं, पुअर होते हैं, बराबर है। उनकी अर्निंग बहुत कम होती है और एक रेंटेड रूम में रहते हैं जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी नहीं रहती और उनके पास सिर्फ सिक्सटी रुपीज़, कुछ शर्ट्स, धोतीस और ब्लैक कोट होता है। तो ये थोड़ी सी मतलब फ़नी सी बात है कि डॉक्टर होकर भी कुछ भी नहीं है उनके पास, इस टाइप से। आप नेक्स्ट देखते हैं इसका, the kind of person he wants to be, appearance और एम्बिशन के बारे में यहाँ पे हमें लिखना है। तो देखो he believes in making himself look handsome, वो किस पे बिलीव करते थे कि वो जो है और भी ज़्यादा हैंडसम दिखनी चाहिए। He decide that he would shave daily and grow a thin moustache, और उनका एम्बिशन क्या है कि मतलब वो क्या करेंगे, अभी डेली शेव करेंगे और एक पतली सी जो मुस्टाच है वो ग्रो करेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं the person he wants to marry, किस पर्सन के साथ वो आ, मतलब शादी करना चाहते थे। He wants to marry a fat woman doctor who had plenty of money, किससे शादी करना चाहते थे, एक फैट वुमन डॉक्टर के साथ जिसके पास बहुत सारा पैसा हो। The person he actually marries, और uh, किस पर्सन के साथ वो शादी करते। He marries a thin reedy person with gift of a sprinter, वो एक थीन रेडी मतलब स्लिम एंड ट्रिम लड़की के साथ वो शादी करते हैं जो कि क्या होती है, स्प्रिंटर मतलब दौड़ने में ना बहुत तेज होती है, ठीक है, ऐसे लड़की के साथ वो शादी करते हैं।
His thoughts when he looks into the mirror, his thoughts when he's, uh, when the snake is coiled around his arm. Write short paragraph on each of this to get your answer. अब यहाँ पे हमें दो क्वेश्चंस है। His thoughts when he looks into the mirror, उस उनके थॉट्स जब वो मिरर में देखते हैं और फिर उनके थॉट्स जब Snake ने उनको कॉइल्ड किया रहता है। तो हमें शॉर्ट पैराग्राफ में इनके आंसर्स बताने। सो फर्स्ट का लिखेंगे, when he looks into the mirror he thinks that he has a very attractive smile. उनको क्या लगता है कि उनकी जो स्माइल है वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव है। He decide to keep that smile, और वो डिसाइड करते कि वो ये जो स्माइल है वो हमेशा अपनी फेस पर रखेंगे एंड टू शेव डेली, और रोज़ रोज़ वो क्या करेंगे, शेव भी करेंगे। He seems contented when he looks into the mirror, मतलब वो जब मिरर में देख रहे थे तो उनको लगता था कि मैं जो हूँ हैंडसम हूँ और भी ज़्यादा दिखना चाहता हूँ, है ना, ऐसी उनकी सोच थी। फिर उसके बाद देखो, he thoughts when the snake is coiled around his arm, जब Snake जो है उनके आर्म को कॉइल्ड किया होता है उस टाइम उनके थॉट्स क्या रहते हैं। When the snake is coiled around his arm he keeps sitting there holding his breath. तो तब जो डॉक्टर है वो वहीं पर बैठते हैं जहाँ पर वो बैठे रहते हैं और अपनी जो ब्रेथ है, जो सांस है, उसको भी वो रोक कर रखते हैं। He thinks that he is a poor and stupid doctor. उनके थॉट्स कैसे होते हैं कि वो एक पुअर और स्टूपिड डॉक्टर हैं। He is terrified by the snake's presence, क्योंकि Snake उनके पास होता है तो वो बहुत ही ज़्यादा डरे हुए भी रहते हैं। और उनको क्यों लगता है कि वो पुअर और स्टूपिड डॉक्टर है, क्योंकि उनके पास मेडिसिन्स नहीं होती है ना, मतलब वो डॉक्टर है बट उनके पास मेडिसिन्स नहीं है। सो उनको लगता है कि वो बहुत ही ज़्यादा पुअर और स्टूपिड डॉक्टर है जो कि सिर्फ मिरर में देख के क्या कर रहा था, खुद को खुद को एडमायर किया किए जा रहा था बार बार अपनी ब्यूटी को, और जो डेंजर आ सकता है क्योंकि बार बार जो है ना साउंड तो उनको सुनाई दे रहा था बट वो उसको अवॉइड कर रहे थे, मतलब उनका आजू बाजू में बिल्कुल भी ध्यान नहीं था, वो सिर्फ अपनी ब्यूटी ही एडमायर किए जा रहे थे। सो उनको लगता है कि वो कितने पुअर और स्टूपिड डॉक्टर है जो अपनी ग्रोथ पे ध्यान नहीं देते और अपने डेंजर पे भी वो ध्यान नहीं देते। ठीक हो गया, यहाँ पे हमारे सभी क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट हो गए। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you.